राज़धानी दिल्ली में हिंसा के बीच आज केंद्रिय मंत्री रामला स्पासमान अमन भैचारे और दुआ के लिए अपने परिवार के साथ अजमेर सरिप दरगा के लिए चादर रवाना किया चादर रवाना करते हुए रामला स्पासमान नहीं कहा कि दिल्ली में जिस तरह से हिंसा हुआ अब जो हुआ सो हुआ लेकिन अब भैचारा कायम रहे इसी के दुआ के लिए हम अपने परिवार के साथ अजमेर दरगा के लिए पर टैक साल रवाना करते हैं चादर इस्वाग जो है हिंदिली हिंसा हुआ इसलिए जल्दे ही अजमिर्स तरिप के लिए हम चादर रवाना कर रहे हैं। जाई भी हैं दलित भी हैं बरमन भी हैं और यह हमारी यही तहजीव है कि सब लोग हजारों साल से प्यार महबत के साथ में रहते आये हैं। और हिंदू भाई जो है मुसल्मान को कहते हैं कि बचाने का काम कर रहे हैं। लेकिन अब कुछ एक तत्व होते हैं जो समाज को कहते हैं भी बदनाम करते हैं। देश को भी बदनाम करते हैं और लोगों के जान को जो खिम में डालते हैं। और जितने लोग के अगते हैं कि जो मरे हैं। 43 के अगते हैं क्रोस कर गया है। दो उसमें जो पुलिस के हैं ये काईबी के और एक पुलिस के वो भी सामिल के अगते हैं। सब ना अगडिक करते हैं। की देखो इससे कोई देश की जो है। कोई मर्यादा बढ़ती नहीं है और देश की राजधानी दिल्ली है और दिल्ली में जब एक बार का कलंक लग जाता है राजधानी में तो उसको मिड़ते मिड़ते बहुत समय लगता है और फिर लोगों में जब एक बार खौप का बाता बरना आ जाए डर का बाता बरना आ ज कि वो उसका बहुत बुरा असर भी होता है मैं खुसी है इस बात का है कि अभी कहते हैं कि सिच्वेशन जो है वो सांथ है और हम डोबाल जी को भी बहुत धन्यवाद दना चाहते हैं हलाके लोग कर रहे हैं कि लेट से क्यों आये जो भी हो लेकिन उन्होंने वो जो घूमे सब जगा तो घूमने के बाद यह गते हैं कि जो है लोगों में यह के विश्वास का बातावरन पैदा हुआ जो कि आनाई के सलाकार हैं तो सब लोगों को लगा कि नहीं कि यह प्रधान मंत्री जी के डाइरेक्ट क्या करते हैं दूत बन करके जो हैसो आये हैं और सब लोगों करने का कि ठीक है हम विश्वास भी करते हैं हिंदू हो मुसल्मान हो तो हमको पूरा का पूरा विश्वास है कि और कि आज जो फिर से अमन्द चेंज है काइम होगा सब लोग भाई-भाई करकर रहेंगे और आज 808 जो है जो उर्स का जो हमेशा दरगा में हम लोग भेते है आज मेर सरीफ में तो उनका और सका मेला चल रहा है और हमारे साविर भाई हैं तो हम लोग भी हमेशा जाते रहते हैं लेकिन जब हम नहीं जाते हैं तुमको लगता है कि पिछले 25-30 साल से जो है चादर जो है सो वहां हम लोग जो है उनको भेजने का काम करते हैं और हम फिर थोसे हम अपील करते हैं और भगवान से भी अपील करते हैं कि जो हुआ वह हो गया लेकिन कम से कम जहाँ अब लोगों को जह कहते हैं कि सांदिपनु पुर्भग रहने का जीने का ज यह से कहते हैं कि वह औसिरबाद्द सांदिश को नहीं कोई ऐखता है।ın लोगों की मतलब एक तो सपॉँर के लिजिये कि मरना दूसरे जिस तरीके छ हत्या हुई हैل फिर सारे के सारे महला का महला जला दिया गया डेख रहे हैं कि कार जला हुआ है और काствен branch का ऑर जोगा जला हुआ है तुससे जाधा कलंग और तु हो सकता है इसलिए वो तो है ही अब हम उसमें ूप देगे जो पास्ट है उसमें हम नहीं जाएंगे है अब क्या गते हैं कि सारा का सारा जाँच छल लए है और उसके पूरा का पूरा विश्वास है और सब लोगों को विश्वास रखना चाहिए कि जो जांच है investigation है वो जांच जो है वो निस्पक्ष होगा यह हम कहा सकते हैं और उसके बाद जांच में जो भी सुरू से ही हम लोग कहते आये हैं कि जो यह जो हत्व इस तरह के जो तत्तो होते हैं उनका ना कोई धर्म होता है ना कोई जात होता है ना कोई मजभ होता है और जो कोई भी दोसी पाए जाएं, जाए हेट एस्पिच करने वाले हैं, या चाहे मालते हैं कि एकसन करने वाले लोग हैं, जो भी लोग उसमें दोसी पाए जाएं, उनके खिलाप में क्या गता हैं, सक्त से सक्त कारवाई क्या गता हैं कि होनी चाहिए, और ऐसे घटना जिस तर अब जिसे उससेख चलब लह मामला अब ये पंजाब ला मामला महला अब चैन सी इने कह सी तो उसनुन तो वू इनकर करना इस measure करें लहीं लीठ नहीं होना चाहिए है जो भी किया कईधा और कर्के और इमपीANS कर्के付 को इसमें है कि अब कर कर के और जो भी दोसिय है उसे खिलाप अर्मारी कारवाई होनी चाहीए को कारथना करते कर देश को सबको सदबुद्धी लेटेस्ट वीडियो पानी के लिए पहला आइकन को जोड़ दमाएं साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले